हेलो दोस्तों स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल जैकपूर पे आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास 8 का हिंदी का अब्जेक्टिव कोश्चन देखने वाले हैं और आज के इस वीडियो में हम लोग 15 कोश्चन आप से पूछेंगे आप लोगों का 15 में से कितना नंबर आता है आप हमें कॉमेंट करकर जरूर बताइएगा तो चलिए श्टार्ट करते हैं और यदि आप हमारे चैनल पे पहली बर आएगा तो सब्सक्राइब करके बैल को दबा लेजेगा ताकि आने वाली हर एक वीडियो को नोटिफिकेशन आपके मोबैल पे चला जाए तो ये वीडियो जो है वो काफी इंपोर्टेंट होने वाला है अर्दवार्सिक परिक्षा जो आप लोगों का कल होने वाला है उसके लिए यह मुश्ट इंपोर्टेंट है तो प्लीज वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा और इसके बाद लगतार वीडियो आएगा इसलिए चैनल को सब्सक्राइब पर करेखिए ताकि हर एक वीडियो को नॉटिफिकेशन आपको बिलता रहे सबसे पहले सवाल में से पुश्ट की अभिलासा सिर्शा कवीता का कभी कौन है माखालाल चेतुरवेदी है जैसंकर परसाथ है निर्म परसाथ हैं ये पुश्ट की क्या नहीं चाहता है कि सुर्वाला का समनार्ठी सब्द निम्र में से क्या होगा तो सुर्वाला का समनार्ठी सब्द होगा वो हो जाएगा देव कन्या आप्सन नम्र सी Q3. Q7. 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 Q8. Q7. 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 Q कन्या के गहनों में कौन गुथना नहीं चाहता है तो देव कन्या के गहनों में कौन गुथना नहीं चाहता है तो पुस्प, option number C हो जाएगा, question number 8 पे आते है, question number 8 में आप से कहा जा रहा है, कि प्रेमिका को कौन ललचाना नहीं चाहता है, तो प्रेमिका जो है, उसको कौन लल बान होना, option number B, question number 10 पे आते हैं, question number 10 में आपसे कहा जारा है कि भासा मंजरी पार्थी पुष्टक में माखलाल चेतुरवेदी द्वारा रचित पार्थ का क्या नाम है, तो इसका जो नाम हो जाएगा ना, वो क्या हो जाएगा, देश प्रेम, क्या हो जाएगा, sorry, इसका नाम ह हो जाएगा, यहाँ पे तो options में दिया ही नहीं है, तो part पठित का नम क्या है, पुस्प किया भिलासा होगा, या फिर डायन होगा, या फिर देश प्रेम होगा, तो इसका right answer होना चाहिए, देश प्रेम, डायन है नहीं, यहाँ पे देश प्रेम कर लिजेगा, ठीक है, question number 11 में आपसे कहला है, वन माली का क्या अर्थ होता है, तो वन माली का अर्थ होता है, वन का माली, ठीक है, क्या होता है, वन का माली, option number A हो जाएगा, कोस्व नमबर 12 पर यह कह रहा है कि चाह नहीं सुर्बाला के गहनों में गुथा जाओं यह पंक्ति किस कविता से लिग गई है तो यह जो पंक्ति लिया गया है न यह किस से लिया गया है तो यह जो पंक्ति लिया गया है पुस्व की अभिलासा से लिया गया है तो जो पुस्ब की अभिलासा है, वो हिंदी साहित की कौन सी विद्या है, तो ये जो है न, क्या है कवीता है, क्या है कवीता है, कोशन नमबर 14 में आपसे कहा जा रहा है, कि निमलिखित में से पुस्ब का परियावाची सब्द है, तो पुस्ब की परियावाची सब्द क्या ह होगा आपको बताना है तो शहद नहीं होगा बाकी सब होगा तो आपको तीनों याद करना है तो 15 सवाल आप से पूछे हैं 15 में से कितना नंबर आपका आया है प्लीज हमें कॉमेंट करकर जरूर बताईए यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके बैल अकन को दबा लेजिए ताकि इस तरह के वीडियो का नॉटिफिकेशन आपके मोबाइल पर चला जाए विलते हैं अगले वीडियो में थैंक्यू